सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवविचार सी मनुष्य की मानवता उसे छड़नश्ट हो जाती है, जब उसे दुश्रों के दुख में हसी आने लगती है आप कितने भी अच्छे हो, चाहे आप कितना भी अच्छा काम कर लो, पर एक बात हमेंसा याद रखना, आपको जो गलत समझता है, वह मरते दम तक आपको गलत ही समझेगा, क्योंकि नजर का ओपरेशन या जा सकता है, पर नजर ये का नहीं जिस मित्र की शत्रूओं के साथ बैठक हूँ, उस मित्र से सदेवर शौधार रहना आज का पंचान, 5 सितंबर 2022 देश शोम मार, भादर पद मास की शुकल पक्षकी, 9 मिति थी, सुबा 8 बच कर 28 मिलट तक रहेगी, इसके उपरान दश्मिति थी प्रारम हुचा आईगी राहु काल, अर्थाद दिन का सबसे असुपसम में, सुबा 7 बच कर 46 मिलट से, 9 बच कर 19 मिलट तक रहेगा, आज का भी जीत महुरत, अर्थाद दिन का सबसे सुपसम में, दोपहर 12 बजे से, 12 बच कर 50 मिलट तक रहेगा, आज चंदरमा धनु राशी पर संशार करेगी, औ काल की खरोचे आ सकती है, ना चाहते हुए भी आप किसी करीबी को बातों बातों में नराज कर सकती हैं, आज के वल अपने काम सही मतलब रखना उप्युकता रहेगा, सिनेमा या किसे और मरंजक कार्यकलाब में समय बिता सकती हैं, अभी कानोनी परशान या औरोध पीड़ वाद विवाद आपकी कुश्यों में बाधा बन सकती है, काम में अपने प्रयाह जारी रखें, और आप समस्य में भी समधान ढूंड पाएंगी, दुश्रों की बातों को अंदीखा करीं, और उन पर धिहान के इंदित करीं, जो आपकी शुप चिंतक हैं, नए शुरुआत के लिए आज के समय अच्छा है, हालकि कुछ चिंताओं की संभावना है, किन्तो आप इन्हें अच्छे से समहाल सकते हैं, किसी यात्रा मुलाकात या समारों के योग भी बन रही हैं, असफल लोगों के पास बचने का एक मात श्यमाधानिया होता है, कि वो मुशीबत आने अपने लक्ष को बदल देते हैं, स्वासा का खास ख्यार रखे नहीं तो लेने के देने पड़ सकते हैं, आर्थिक जीवन के इस्तेते आज अच्छे नहीं कही जा सकती, अच्छा आपको बचत करने में मुश्किले आ सकती है, परिवार के किसी महिला सदश्य की सेहत चिंता की वज़ा बन सकती है, अपने प्री के नराजकी के बावजूत, अपना प्यार जाहिर करते रहें, अपने बीते दिनों कार छेत्र में कई काम अधूरेत छोड़े हैं, जिसका भुकतान आच्छा आपको करना पड़ सकता है, अच्छा आपका खाली वक्त भी ओपिस के काम क को पूरा करने में ही लगेगा, आपकी बीती जिन्दगी का कोई राज, आपकी जीवन साथी को उदास कर सकता है, समय मुफ्त जरूर है, पर बेस कीमती भी है, इसलिए अपने अधूरे कारियों को निप्टा कर आप आने वाले कल के लिए निश्चिनत हो सकते हैं, इस समय क संपरक शुत्रों तथ मित्रों से मेल मुलाकात लाबदायक रहेगी, विवाय योग्ये लोगों के लिए कोई अच्छे रिस्ते से समंधित बाच्चे सुरू हो शक्ती है, आपके छमता बढ़ती हुई नजरा रही है, जिसके कारण कटीन परिस्थिती का सामना करके सफल हो नय काम से बड़ा फायदा मिल सकता है, अपनी जरुरतों को समझ कर उन्हें पूरा करने की कोशिश करी, बदलते वातावरन की वज़े से बुखार जैसे तकलीप हो सकती है, आज अब बेचयन मैसूस करेंगे, आपका खराफ स्वास्त बेचयनी का कारण होगा, छात्रों का पढ़ाई में नहीं लगेगा, नौकरी करने वाले लोग, नौकरी में आने वाली बधाओं से परशान रहेंगी, वैपारी वर्ग के लिए हालात समान्य रहेंगी, शवधान या, कोई परवारिक मसला चल रहा है तो, वरिष्ट सदश्यों के मार्ग दर्शन में सुल्जान से सम्मंद अच्छे हो सकती है, कोई भी खास कारी करते समय उसके सभी पहलूओं पर सोच वचार करने से उशित परणाम मिलेंगी, बात करते हैं लव लाइफ की, पती पतनी की विच बेहतरिन समंजिस सरहेगा, घर में महमानों के आगमन से चहल पहर भरा, खुशनुमा भी रहेगा, शश्राल वालों की तरफ से कोई खबर मिलेगी, अपने एहंकार को दूर रख कर, परशानियों का सामना करना सच्चे साथी की निसानी है, कोई आता शमारों या पाटी आचाप की कार्स में है, नए रिस्ते बनाने और पुराने रिस्ते में नए जान डालने क आज का समय अच्छा है, घरेलू उतार चड़ाओ, नए योशनाय और फ्रेस कोची, आपका इंतिजार कर रही हैं, आपकी किसमत में एक लंबा और प्यार भरा सम्मन्द है, बच जीवन में किसी भी तरह की जिल्दबाजी से बच्ची, आप अपने पार्टनर या अपने सम मन के बारे में चिंतित हो सकते हैं, लेकिन आज से ही स्थिति इस पष्ट होनी सुरू हो जाएगी, बहुत सारे काम और व्यक्तित्व की ऐसी बाते जो आपको पहले समझ नहीं आ रही थी, अब साप होना सुरू हो जाएगी, यसे आपको या फैसला लेनी में खासी मदद मि क्योंकि कुछ इस थीतियों में आप अपना आपक हो सकती हैं, कुछ भी क्रोधित तरीके से ना बोले की, किसी को वो आक्रमा क्या गलत लगी, इस समय इस बिंदू पर अनभिग्य रही और बाद में एक परिक्रिष्ट तरीके से अपना रोस बाहन निकाली, आप खुश रह है क्योंकि आपनी काफी धन एकत्रित कर लिया है, जो कि आप विला सीलता से भरी वस्तू पर खर्चे कर सकती हैं, आपका वैवहारिक दुष्टी कोड आपको आर्थिक रूप से सम्रिद्य होने में मदद करेगा, अपने आपको किसी वाद्विवास से दूर रखी, का अच्छे से सामना कर शकती हैं, आपके विस्त दिन शर्य आजाब के लिए तनाव का कारण बन सकती है, सत्रू, लगु, यात्रा बैठा किया सबा की भी संभाव ना है, कोई भी अनावश्चक जोखिम लेने से बच्छी, इस समय बिश्निस के हालात पहले की तरह ही रहें कोई भी महत्तोपूर्ण नेर्ना लेना उच्छित नहीं है, या समय अपनी रुकी हुई पेमेंट कलेक्ट करने तथा संपर करशुत्रों को और अधिक मजबूत बनाने का है, नौकरी पेशा लोगों को नई संभावनाय मिलने की उमीद है, बात करते हैं सेहत की, वरतमान म आउसम की वज़े से कुछ सुस्तिव ठकान मैसूस हो सकती है, अपनी छमता से अधिक कार्यभार भी ना ली, आप काफी लंबे समय से सही शेप में नहीं है, लेकिन अगर आप कुछ दिन से एक्ससाइश नहीं कर पा रही हैं तो इसका या मतलब नहीं है कि आप या कभी नह नहीं कर सकती, कोई आपके आस्वास ऐसा है जो नकरात्मकता फैला रहा है, इसे से आप पर बुरा असर पड़ रहा है, अपने सेहत का पूरा ख्यार रखें और अपनी उर्शा का प्रयूग अपने भले के लिए करें, आज का उपाएं, आज अब भगवान शंकर और इस भगवान शी की पूचा करें शुब रहेगा, जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें, आपका दिन शुब हूँ